नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूस पॉलिटिकल बाइट और आपके साथ मैं हूं करांदी सिंग यहाँ पर कॉंग्रिस नेता की तरफ से एक ऐसा बयान जारी किया गया जिसने अभी के दिनों में जो है हल चल पैदा करती है देखें सबसे पहरे तो हम आपको उता दे कि राहूल गांदी की सदेस्ता रध होने के साथ ही उनके चुनाव रेल वहाँ पर चुनावों में जैसे वो नामंकन भरते थे या फिर चुनाव लड़ते थे उन सब चीजों पर भी रोक लग चुकी है यानि कि वो अब चुनाव भी नहीं लड़ सकते हैं तो जाहिर सी बात है कि ऐसे में सब ने यही उमीद कर रखे थी कि चले जब तक कोट का फैसला नहीं आते है वो चुनाव लड़ेंगे नहीं लेकिन कॉंग्रिस नेता काई कैसा बयान सामने आए जिसमें उन्हों ने यह दावा किया है कि राहूल गांधी चुनाव लड़ेंगे दोहजार चौबिस में आखे कार ऐसा दावा क्यूं किया गया इसको लेकर के तो अभी तक कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है लेकिन हम आपको वो बयान जरूर सुनाएंगे जिसमें यह दावा किया गया है तो जरा सुनिए देखिए ऐसा आपको बता दें यह जो राहूल जी की सोच है कि पूरे देश में महबद की दुकान खुलनी चाहिए उसकी सुरुवात आज मेठी में जायस ने कर दिया है मनिशा जी को चुनाव जिता के और निश्चित तोर से राहूल जी दोजार चौबिस में यहां सांस महबद की दुकान पूरे देश की जो उनकी सोच है वो मिठी में होने वाली है दोजार चौबिस में और राहूल जी निश्चित तोर से राहूल जी गांधी परिवार इस मिठी से जुड़ा है लोगों से जुड़ा है निश्चित राहूल जी लड़ें किस और जो है इशारा कर रहे है वो अब हम जाना ज़रूर चाहेंगे तो आप लोके क्या तरक है कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर बिताइएगा अभी के लिए बस इतना ही देश्चित तुनेक तुमाम बड़ी खबरों के लिए देखते ही नेक्स टाइन योस पॉलि